स्वाध्याय टीवी डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्कार विद्याथी मित्रों, डॉक्टर बाबा साहिब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना चुतिर में परिशन ना चैतन्या स्टूडियो ना स्वाध्य टीवी मां आपनों हारदिक स्वागत छे आजे आपने त्वरित संदर्ब स्रोत निर्देशी काओ और हस्तप पुस्ति काओ विशे चरचा करीशू रेडी रेफ्रेंस सोर्सीज, डिरेक्टरीज एंड हैंडबूक अगाव आपने त्वरित संदर्ब स्रोत ना प्रकार वाश्रीकी और पंच्यांग नी उदाण स्वाध्य चरचा करीए आजे आपने त्वरित संदर्ब स्रोत ना बीजा प्रकार डिरेक्टरी एंड हैंडबूक नी चरचा करीशू सौप्रतम ंडिरेक्टरी विशे जो यह तो डिरेक्टरी एनोง गुजराती नियृदेश शिकाओ डिरेक्टरी ए मुल्यमान माहिती आपतोँ सरोध छे डिरेक्टरी दुरतियकक्षानों संदरःप सरोध छे जे उप्यक करनाने प्रात्मिक अने द्वितियक अक्षाना स्रोतनों उप्यक करवा सहायता करेचे आजना युगमा धन्धा किये सेवा किये के बीजा हेतु सर संगठनों मन्ड़ों संस्थाओं वगेरीनी स्थापना करवामा आवेचे कोई विशेश क्षेत्रनी कई-कई संस्थाओं के संगठनों छे तियमनु कारिय, प्रवरुति, नाम, सर्नामा, पदातिकारीनु नाम, वगेरेनी माहिती कोई ने कोई कारण सर उप्पोगताने जोईती होई छे आमाहिती शोध्वा माटे तेओ ग्रंथाले मा आवता होई छे आ प्रकानी माहिती जे स्रोत माती मढी रहे तिवास्रोत में निर्देशिखा के डिरेक्टी तरीके उडखवा माँ हावे छे डिरेक्टरीनी परिभषा, डिरेक्टरीनी व्यक्ष्या चोहिए तो डिरेक्टरी, डिरेक्टरी कोने कहवाएं? परिभाषा जो ये दो लाइबरेरियन्स ग्लोसरी ओफ रेफरेंस बुक मा जणावा अनुसार डिरेक्टरी तेक कोई शहर ना विस्तार ना के राजे ना रहवासियो संगठनो व्यापारी गुरुहुना नामनी यादी छे जे वणानुक्रमे के अन्य स्थड संदर्व मा क्रम मा के व्यापार ना जूत अनुसार के वणानुक्रम मा अत्वा व्यावसाइक लोको ना के उत्पादको के विसीष्ट व्यापार साथे संकडायला व्यापारी गुरुहु अत्वा व्यावसाइन ना वणानुक्रम मा पदाध्धिकारियोंना नाम तेमना कारियों भगेरे महीती संक्षित्मा अपेली होई छे अन्ने जे व्यक्तियों के संस्थाओनी व्यवस्तित क्रम मा गोठ्वाइल यादी प्रदशित करे तेने निर्देशिका के डिरेक्टरी कहिवाई छे किटलाग विश्वकोष, वार्षी कियों, जीवन चरित्रात्मकोष, पण आवी महीती आपता होई छे आवी महीती आपता के विभावना व्यक्त करता संदेब स्रोद मात्र डिरेक्टरी तरीके उडखाई छे तेउन नाम जुदा-जुदा पद, जेवाके एंसाइक्लोपीडिया, येर बूक, हैंडबूक, रजिस्टर, गाइड, वाकेरे डिरेक्टरी ना परियाय तरीके वपराता होई छे उदाहन जोईए तो, डिरेक्टरी नूँ उदाहन जोईए तो, World Learning National Register of Social Scientist in Indian University Science Book एक डिरेक्टरी छे, डिरेक्टरी ना हेतु जुदा-जुदा जोईए तो, डिरेक्टरी जुदा-जुदा हेतु सर प्रकासित करवा मावती होई छे ते विशे जोईए तो, राजकिये जुद्थो, पेडियो, संस्थाओनी, अित्यासी कने समकालीन माहिती पूरी पाडवा व्यक्तिके संस्थानू नाम, सरनामू, टेलिफोन नंबर, इमेल वगेरेनी माहिती पूरी पाडवा विशिष्ट प्रकार ना उत्पादननू विवराण, विशिष्ट सेवावननू विवराण, प्रश्णोनू समाधान करवो पाणींचिय सबंदित महिती पूरी पाडवी आम, आवा जुदा-जुदा हेतु सर डिरेक्टिरियों तैयार करवामा आवे छे मित्रों आम डिरेक्टरीना हेतु जुदा-जुदा छे डिरेक्टरियों खास करीने आंतराष्ट्रिय, राष्ट्रिय, प्रादेशिक के स्थानिक होई छे तेनी मुख्य बे विभागमा विभाजित करी शकाई छे डिरेक्टरिना प्रकारों जोई एतो तेना मुख्य बे प्रकार छे सामन्य डिरेक्टरी औने विशेष्ट डिरेक्टरी सामन्य डिरेक्टरी बेवी भग मा विभाजित करी शकाई छे शहरो औने नगरो नी भौकोलिक डिरेक्टरी टलिफॉन, टलिग्राफ औने टलक्स डिरेक्टरी છहरों અને નગરોલી ભાકો ક લીક્મિક ડિરેક્વ્લે વિશે જોઈયને તો डिरेक्टरी ओप सिटीज एंड टाउन इंडिया बाय ओपी शर्मा दिल्ही क्री ना यहनु पॉब्लिकेशन चे 1989 माय पॉब्लीच थाहली छे, आ डिरेक्टरी माय 423 जेटला शहरों अने कस्बाऊ अने नगरों नुँ पहुगोलिक खेत्र वस्ती सहरनु स्थान जिल्नानु वगेरेनी माहिती अफ़ाम आविल छे, बीजो प्रकार टैलीग्राफ अने टैलक्स डिरेक्टरी, आ प्रकार नी डिरेक्टरी नुँ ख्षित्र आंतराष्ट्रिय अने स्थानिक होई शके छे, आ डिरेक्टरी टैलीग्राफीक टैलक्स सर्नामा अथवा फेक्स नंबरों माहिती अपे छे, व्याप्ती संदप्श्रोत ना कार्य तरीकेते खुब चुप्पियोगी छे, एन्नु उदारण जो येतो, ओल इंडिया टैलीग्राफिक अट्रेस बरोडा इंडियान आक्सपोर्ट ट्रेड डिरेक्टरी, जे 1969 मां पब्लीस थाली छे, डिरेक्टरी नो मिजो प्रकार विसिस्ट डिरेक्टर्यो, विसिस्ट डिरेक्टर्यो पन आंतराश्ट्रिय और अने स्थानिक होई शके छे, तेने मुख्य त्रोण विभाग मां विभाजित करी शकाए छे, एक संस्थाकिय बे भैव साइक, त्रोण बे फार अने धन्धाने सबंधि डिरे वीशे चर्चा करिये, तो आपणे आगाओ आपणे ईयर्बुक नी उधान सभा चर्चा करी, उधा हंतरीके ईरोपा ईयर्बुक, स्टेटमेंच ईयर्बुक, तथा ईयर्बुक ओभ्ध। इप्रमाणे आपड़े इयर्बुक नी आगड चर्चा करी, उनाइटिन नेशन्स मा आपण अंतर्राष्टिय संगठोनी यादी तेनना वाणन साथे रजु करवामा आवे छे, अहीं फोरिती किटलाक महिती श्रोतनी चचा करीशु, जे वस्तु तह संस्थागिय डिरेक्ट करीचे परंतु, तेना शिर्षक मा डिरेक्टरी, इयर्बुक, हेंडबुक, एंसेकलोपीडिया, घाइड तथा रजीष्ट जेवा शब्दनों उप्योग करवामा आवतो न थी, किटलिक डिरेक्टरियो संस्थाओनी विस्त्रुत चानकारी आपे छे, जे मा संस्थाओना उद्देश, स्वरूप, कार्यो, प्रवरुतियो, सर्णामा, सब्योनी यादी, वगेरेनी माहिती अप्फामा आवे छे, उदाण जो एतो Commonwealth University Yearbook, Directory of the Commonwealth and Handbook of the, Handbook of their Association, London मा एनू publication थाए छे, Association of Commonwealth University, एनू Publisher छे, 1914 थी, annually एनू publication थाए छे, इस्वीशन उगनिसो उगनपच्चास, थी 46 सुधी ना समय गाड़ा धर्म्यान, Yearbook of the University of the Empire तरीके आनू प्रकाशन थतु हतु, इस्वीशन उगनिसो अड़्तालिस्ती 57 सुधी ना समय गाड़ा मा, Yearbook of University of the Commonwealth तरीके आनू प्रकाशन करवामा आवे छे, आखुबज उप्योगी माहिती स्रोच छे, तेनू प्रकाशन खंड मा करवामा आवे छे, दरक देश अंतरकत उनिवर्सीटी ना नामप्रमाणे कक्कावरी क्रम्मा गुठवामा आवे छे, जिमा इन्युवर्सीटी नू स्थापनावर्ष, मोख्य अधिकारी मंडड, कारोबारी न सब्भ्यो, वैफटी कर्मचारियो, संस्थावो, ग्रंथालाईनी आकड़ाकिय माहिती, पाठ्यक्रमो, प्रवेश्नानियमो, शिष्यवृती, पद्वियो औने रजानी विस्त्र प्रुत्माहिती आपेली होई छे, आमा देशोना कक्कावरी क्रम्मा त्यने गोठवा मावेल होई छे, बीजी व्यावसाइक डिरेक्टरियो, छिलना केटलाक वर्ष मा आंतराष्ट्रिय, राष्ट्रिय तथा स्थानिक व्यावसाइक करना रावनी संख्यामा गणो वधा आरो थायलो छे, परिणा में कोई शेत्र विचेशना तजगनो अने विध्वानो नो सम्मू एक मन्च उपर एकत्रित अने संगत्रित थाईने, पोता नाक शेत्र नाक नाक न्याननो विखास करवा, उन्नत बनावा, प्रोचाहन आपवामा अने पोतानी प्रवरुत्तियो विश्त्रूत करवा माटे सम्मेलानों, चर्चाओ, करेशडावनों आयोजन करेचे, शंशोधन नियोजनावनी पुर्ति माटे पत्रिकाओ, मुलेटीनों, समाचार पत्रो, चर्चा, विचायनाओ, कार्यवाहियो, मोनोग्राफ तथा, शंशोधन एहवालनों रिपोर्ट जुद्युजदी विध्याशाखा मा प्रतिभावन्त विध्वानों मेडवा माटे तथा, तेमनों संपर्क करवा माटे मदद रूप थाए छे, World Directory of Mathematics, International Mathematical Union ध्वरा तेनू पुब्लिकेशन करवा मा आयोलू चे, 1979 मा तेनू पुब्लिकेशन थालू चे, आ डिरेक्टरी शाखा देनियेंदर गणितना क्षेत्रेंना 20,000 जिटला विशेशक्णोनी माहिती अप्वा मा आवेली छे, ती जो प्रकार वेपार अने धन्धाने सबंधित डिरेक्टरी, Trade and Business डिरेक्टरी, बधात देशों मा पुताना देशना व्यापार, उज्जोग, उद्योग्पत उत्पादको वगेरेनी डिरेक्टरियों पुर्ती संक्यामा प्रकाशित करवामा आवेचे, ते माटे जिद्यक्षेत्रों नी महिती समय समय मढती रहेचे, सामानेरीते आंतराश्टिय डिरेक्टरियों मा वेपार व्यावसाय अने उद्योगो औने तेमना उत्पादनी आविश्करवामा आवेचे, विशय अने व्यावसाय इक डिरेक्टरियों के जेमा, क्षेत्र विशेश अने विशय विशय विशेश तता व्यावसायों समावामा आवेला होईचे, ते डिरेक्टरियों सुक्ष्म, गहन अने विश्त्रुत जानकारी मेडवामाटे, पुत तनाक्षित्रवना मुख्य संदरफ्रोत नुँ कार्य करे छे, अनु उदरण जो येतो All India Book Trade Directory, 1986-87 मा सेकंड एडिशन एनी पब्लीस थाई छे, दिल्ली मॉडन पब्लीकेशन अनुँ पब्लीकेशन छे, 1987 मा अनुँ पब्लीकेशन थावा, थायलू छे, आमा पुस्तक विक् प्रकाशको, पित्रको, निकास अने आयात करनार पेडियो, अने प्रकाशकोना प्रतिनी धियो, नी चत्थाबन तेमा ज्ञाना व्यपारियो, ग्रन्थालैनी जरूरियात पुरिकरनार संस्थाओ, कागणना व्यपारियो, मुद्रको, तथा संग्राहकोनी जिल्ला वार, क पक्कावारी प्रमाणेनी यादी आपफामावेल छे जिल्नामा तेनी जग्याए चक्कस माहीती सरनामू, पिनकोड नंबर, भोगोलिक स्थीती, रेल्वे मार्ग, दर्षक, संकेतो, बैंकिंग, सग्वड, मालिकोना नाम, सरनामा, स्थापनावर्स, पोस्ट अफिसनू, सरन नामू, टेलिग्राफिक सरनामू, टेलिफोन अने टेलेक्स नंबर प्रकाशनू नी भाषा, खास विशेना पुस्तको पुरापड़नार चप्लार व्यपारियो, वगेरी नी सविस्तार महीती, आमा अपफामे आवेल होई छे, बीजो एक प्रकार हैंडबुक अने परिच प्रकार ना होई छे, आप्रकार ना संदर्प्सरोत जेवाके हैंडबुक, परिचर पुस्तिकाओ, अने मार्क दर्शिकामा मुख्य छे, तेमा स्पस्ट पेड भेद पाडवो खुबज, कठीन छे, त्वरित संदर्प्सरोत मा वार्षी की पंचांग अने डिरेक्टरी न जेम, हैंडबुक अने परिचर पुस्तिकाओ, पन महत्वनु स्थान धरावे छे, हैंडबुक शब्द मुळ जर्मन पद, हैंडबुच पर्थी लेवामा आवेलो छे, जेनो सामान्यर्थ थाए नानु पुस्तक, के कोई एक विशेन ना निरुपण नो ग्रंथ, अथवा हात माले, सरण थाथी हेरवी, फेरवी, शकाय तेवो नानो ग्रंथ, हैंडबुक, तत्यो नी एवी कृती छे, के जे संक्षिप्थ अने हडवी, च्वक्कस माहिती होई छे, परंतु तेमा सबंदित विशेनी, बद्धीच उप्योगे नी महत्वपुन, जानकारी सामेल हो छे, त्यानो अर्थ मागदर्शी का थाई छे, त्यानो अर्थ संक्षिप्थ हैंडबुक पन थाई, जेनो उप्योग कोई कड़ाना अभ्या सत्वा, व्यवसाई मा मागदर्शी मेडवा माटे करवामा आवे छे, आवी कृतियो कोई कार्याने पून करवामा सहाय था छे, आधी तैने सुचनात्मक पुस्तिका पन कहवामा आवे छे, आनी परिभाषा जोए तो, लुईस सोर्स, लुईस सोर्स है आनी जे परिभाषा आपी छे, एनूसर, हस्त पुस्तिका ते एक के वदू विशयोणा वेविध्य असर, तत्यों अने सुचनावनों सिवा माटे उप्योग मालेवाई छे, हस्त पुस्तिका अने परिचै पुस्तिका वद्चे नी भेद रेखा अत्यन पातडी छे, परिचै पुस्तिका ने हस्त पुस्तिका तरीके पन उडखवामा आवे छे, जेनों उप्योग कोई माग दर्शन के कैक सीखवा माटे करवा प्रस्तापी ज्ञाने सरण भार्षा माच उलब बनावा एक खंडिय संदर्प्सरोत चे आना हेतु जोईये तो ज्ञानना क्षेत्र माच त्वरित संदर्प्सरोत तरीके मदद रुप थवानो ग्णानना विशीष्ट क्षेत्रनी अध्यधन अने आधार्बूत माहिती पूरी पाडवी हकीकतना प्रश्णोंना उत्तरो अप्वा आ तेनों मुख्य हेतु छे हेंडबुक अना प्रकारो जुदा जुदा छे प्रकारो विशे जुएतो ग्ण्यान विश्बोर्टने काराणे हेंडबुक अने परिचे फुष्टिकाओनी संख्यामा व्रुद्धी थाएचे आने परिणा में माहिती जुनी थती जाएचे तेने अध्यतन राखवा सुधारा वधारा करवा पड़ेचे तेना प्रकार जुएतो सामन्य हेंडबुक आंकडाकिया हेंडबुक अहितियासिक हेंडबुक साहितिक हेंडबुक विशे हेंडबुक विहावारिक हेंडबुक कोठाओ पत्रको अने सरकारी हेंडबुक आ तेना प्रकार छे सामन्य हेंडबुक सामन्य हेंडबुक वीशे जोये तो सामन्य हेंडबुक माथी बधाच प्रकानी सर्वस्रिष्ट हकिकतने मेडवी शकाये छे न्यानना बदाक्षेत्रों नी महीती आवशक्तानू सार पुरी करवा माटे दरेक्षेत्र नी हैंडबुक उपलब्ध छे महीती अने अन्यमुख्य मुद्धावनी सुनी स्चित करवानी दरश्टेती विशय फस्तुनी गोठावनी विशय प्रमाणे करवा मा आवेल होई छे आमा विश्त्रूत निर्देशिका पन अपवा मा आवेल होई छे एच रिते अनू उदाहन जोई है तो फेमास फर्स्ट फाक्ट्स जॉसेव एन केन एनो लिखक छे नियुवर्क आने H.W. विल्सन द्वारानों पब्लिकेशन खरवा मा आवेल होई छे एक्क्याशी माई पब्लीस थाएली छे आएक महत्वपून संदर्पिश्रोत छे जे मात्र सामान्य ग्नानी वृद्धी माटे उप्योगी नती परन्तु विध्वानों अने शोद करतावों माटे पन उप्योगी छे नियानवर्दक छे तेमाँ विशै वस्तुने वणानुक्रम प्रमाणे गोट्वेल होई छे हकी कतोने अईतियासी काड़करम अने व्यक्ति गत नामा अनुसार गोट्वेली छे बीजो प्रकार आकडाकिये हैंडबुक अनेक पासा सबंदित आकडाकिये माहिती आ हैंडबुक मा आवेल होई छे કેટલાક દેશોની સરકાર દવારા આકડાકીએ માહીતી તયાર કરવામાં પણ આવધી હયે તે ઉપ્યક કરવે આમા લેબલ બીલો દવારા એનું પાબ્લીકેશન ધલું છે ઉગણી સો એકાણોમાં એનું પાબીકેશન ખરવામાવે પાબીકેશન ખરવામાવેલું છે ત્રિજો પરખાર એત્યાસેક એન્બુક એન્બુક એન્બુકમાં દેશ વિદેશની એત્યાસીક માહીતી પ્રાપ્ત ઘરી શકાય છે આનું ઉદાણ જોયે તો રૂલાર એન્ડ ગવર્મન્ટ ઓફ દવર્લ લ્ડ લેનું પ્લીકેશન થાયલું છે બાવકર એનું પ્લીશર છે થ્રી વલ્લ્યું છે ફ્લ્લું છે પ્રકાર સહીતીક હેન્બુક સહીતીત સબંધી અનેક પ્રશ્ણના ઉતર આ હેન્બુક માંતી જડપ્તી પ્રાપત સહીતી શીષ્ડ કૃતીયો ના સારાંસ પોણ મળી ચાઈછે થે મોટી સંખ્યામ હેછે ઉધારણજે તી સેતીતી સ उदाहन जोए तुद्ध ऑक्सपड कॉम्पिनियन्टी अमेरिकन लिटरेचर बाई जैम्स डी हार्ट ऑक्सपड उनिवर्सिटी प्रेश्ट्वारायनू पब्लिकेशन थाउचे 1993 मा यनू प्रकाशन करवामा आवेलूचे अक्सपड नी आ प्रकाणी साहित्यक संदयपकृतियों अंग्रेजी तथा फ्रैंच जर्मन तथा स्पैनिश अने प्रसिष्ट साहित्यक्षेत्र मा पाण उपलब्द छे પांच मों प्रकार विशय हैंडभूक औने विशयक्षेत्रमा अगरकन्य विशय हैंडबूक उपलब्द छे ते सबंधित विशयक्षेत्रमा तजक्नों अने शिक्षन विदो माटे खुब ज उपयोगी छे माही ते प्रद छे आजकाल नवी शोदो औने प्रगतिने कराणे आवी संदर्प्रुतियो जुनी थवा लागी छे जे मा केटलाग सुधारावदारा नियमेत रिते थता रहता होई छे परन्तु केटलाग स्रोतना सुधारावदारा थता नती अनू उदाहन जोईये तो हैंडबुक आप स्पेशल लाइब्रियेंसीफ और इन्फोर्मेशन वर्क बाई पार्टी लंडन मा यहनू पॉब्लिकेशन थाई चे ने एसलीब द्वाराएं एसलीब यहनू पॉब्लिकेशन करोली लूँछे 1992 मा यह पॉब्लिस थाईली चे छट्टो प्रकार व्यवारिक हैंडबुक हैंडबुक अने मैंनी ओलने व्यवारिक हैंडबुक कहेवामा आवे चे चे मा कोई खास प्रकार नूँ कारिय करवा माटे, सिखवा माटे, चलावा माटे, कोई वस्तुने बनावा माटे नी सरण माहिती स्पष्ट रिते बनावामा आवेल होई चे, आपवामा आवेल होई चे, तेने सुचनात्मक पुस्तिका पण कहेवामा आवे चे व्याहवारिक हैंडबुक ना साथ प्रकार छे परिवार आरुग्य अने प्रात्मिक उपचानी हैंडबुक गर गत्तु सारवारनी हैंडबुक सिष्ठाचार अने सद्व्याहवारनी हैंडबुक रसोईविदी हैंडबुक मनोरंजन हस्तकला थथा शौक हेंडबुक स्वसिक्षा अने जाते सिको हेंडबुक गर्व अपरासना साधनोंनी हेंडबुक आम जुदा जुदा प्रकारनी हेंडबुक हो चे एना विशिव इगते चर्चा खरिये दो परिवार आरोग्याने प्रात्मिक उपचाने हेंडबुक परिवार ने माटे उप्योगी संदर्व साधन छे व्यावारिक हेंडबुक ना अनेक रोगों अंगेनी जानकारी मड़े छे तथा तेना लक्षणों तेना थी बच्वाना उपाय गुरु हुपचाय प्रात्मिक चिकित्सानी माही थी किटली की बीमारी ने एटकावानाई री तो वगेरी नी जानकारी आवी कृतियों माधी मड़ी रहे छे आनू दरहन जो ये तो Your Guide to Health by C.R. Anderson Puna Oriental Watchman एनू पब्लिकेशन छे 1976 मा एनू पब्लिकेशन था लो छे बीजो प्रकार घर गत्तु सार्वार हैंडबोक आंत्रीक सचावट बाककाम जुदा जुदा प्रकार न अवस्त्रों नी जाडवने ग्रोहस्तिन अनेक पासाओ अने तेनी देखपाड वकेरी नी माहीती आपफामावेल छे ग्रुहिणियों माटे अविक्रुत्यों भीत्रनी गरत्सारे छे चेनू विपाक्षेत्र खुबज व्याफाक छे उदाहन जो ये तो वोमेंस होम कमपेनियन हाउस होल्ड बोक बाई हैंरी येनू अथर छे नियुवर्क मा येमनू पब्लिकेशन धलो छे न कोलियर येनू पब्लीशर छे सिष्टा अचार ने सद्वयवार हैंड बुक हैंड बुक नो एक प्रकार आप्रकार मा जो ये तो सामाजिक रिद, रिवाजो, आदतो, आच्चार, विच्चार अने मानवी ना एक विचा सादेना सबंधो विश्यनी माहिती होय छे ब्रुद्धो, बाड़को, युवानो, यूतियो अनने महिलाओ माटे जुदी-जुदी हैंड बुको होय छे जुदी-जुदी दिश्यामा, आए हे तो ने प्रकाशित करवामा आवे छे, तेनू उदाहन जो ये तो, यंग पिपल्स गाइड मैनर्स, उचो अननो पब्लीश, ओथर छे, 1967 मेंनो पब्लिकेशन थेलो छे, रसोय विदी हैंड बुक, शाकाहरी अने मांसाहरी खाद्य प आहेंड बुक मा थी मडे छे, तेमा पोष्टिक आहार नी वस्तू नी पसंगी अने खरी दी, कैलरी वडाची जवस्तू ना तोल मा आप खावा माटे ना टेबल ने समझावा माटे नी माहिती, वगेरे पण आहेंड बुक मा आपवामा आवेल होय छे, उदाहन जो ये तो वर्किंग वुमेंस कुक बुक बाई वीमल पतिल, न्यू दिल्ली, इंडिया बुक हाउस एनू पुब्लिकेशन छे, 1979 मा एनू पुब्लिकेशन थालू छे, मनोरंजन हस्तकला तथा शौक हैंड बुक, नवराष्ण समय मा मनोरंजन माटे वीवीत प्रकानी हस्तकलाओ रम सीवन काम, भरत गुन्थन, बाग काम, फूलनी सजावाट, पोटोग्राफी, चित्र काम, तिकेट संग्र, सिक्का, संग्र हते माज वीवीत प्रकानी रमतो इत्या दिने लगती माहीती मडी रहे छे, आनू उद्रहन जोईये तो, Craft and Hobbies, Newark, Archon, BUB publication, 1964 मानू पब्लिकेशन स्वा सिक्षा औने जाते सिको हैंडबुक, आए ये भी हैंडबुक छे, जे सुचिनात्मक माहीती आपते होई छे, जेथी करीने कोई कार्य वीशे ने, केवीरी ते पुरू करी शकाये छे, कोई वस्तुने केवीरी ते बनावी शकाये, केवीरी ते कोई प्रक्रिया वीश पती, नती, तेने स्वस सुचनात्मक, स्यल्ख इंस्टुक्षिन नी सामगरी पन कहे चे, तेने खासकरीने स्वस सिक्षण अथवा स्वस सिको हैंडबूक, पन कहेंडबूक ноч चे, तेनोपयोग भाषाने स सिखवा माते पन, खरवा मा आवे चे, संगीत ना साधनोंने वगाडवा अथ्वा रमत्यू रमवा मशीन ने चालू करवा वगरे माटे पन आ हैंडबुक माहिति पूर्ण छे सिख्वा माटे उप्यगी छे उदार हम जोई तो लर्ण हिंदी in 13 days मद्रास मा एनू पब्लिकेशन थेलू छे गर्व अपरासना साधनोंनी हैंडबुक इलेक्ट्रोनिक उपकाणों तथा गर्व अपरासना साधनोंनी पोतानी मार्दर्शिका होई छे जे तेमने चलावा मा अने उप्योक करवानी रितनी समझ आपे छे अनेक हेंडबुक मार्दर्शिका अने परिचर पुष्तिकाओ एवी होई चे जे आधुनिक टंत्रोनी तथा साधनोनी सैध्धान्दीक अने व्यावारिक बाजुनी सम्झुदी आपती होई चे ठिक करवानी बद्धतियो जानकारी आपे चे एवी क्रुतियो पन होई चे जे खुबच उप्योगी चे सम्पुण तथा सरुडर संदर्प साधनन्दू काम खरे चे वैजनानिको औने टेक्टनीशन नू तथा साधराण व्यक्तिने ते खूब ज उपयोगी छे। वैजनानिको औने टेक्टनीकल वच्चे नू अंतर्मण उचु करे छे। आवे संदर्प्रूतियो माहिति प्रध है चे अने साथे साथे ये पन स्पष्ट करे चे के यंत्रो अने माना जीवन वचे अमर्यादित कडियो चे उदाहन चो ये तो कार रिपेरर्स प्रोपरली एक्स्प्लेंड मैंटेनन्स और अग्जेस्मेंट्स बाई बी सी मेक डॉनल्ड चात्मी एडिशन चे कोठाव, पत्रक, टेबल्स आकडा की अने परिमान वाचक सारणियो अपफ़ामा अवेली होई चे गाणी भॉग गोलिक इजनेरी तथा टेक्नोलोजी वगेरे विश्वयों मा परिणामों अने आकडाओनों उप्योग साउती वधारे करवा मावतों होई चे आथी वैग्नानी हैंडबुकों मा कोठाओ सारणियो ना रूप मा आकडा कीया माहिती आपेल होई चे माहिती आपफा मा भाषा अवरोद दूर थाई चाये चे उदाहन जो ये तो इंटरनेशनल टेबल फोर अक्स्त्रे क्रेस्टोलोग्राफी सरकारी हैंडबुकों सासकी हैंडबुक न स्वरूप मा प्रकाशित करवा मा आवया होई चे सरकारी कर्माचारियों द्वारा तेनों खुबज उप्यकरवा मा आवये चे आनू उदाहन जो ये तो स्वर्वाम्स हैंडबुक 1990 for central government servants आ एक एनू उदाहन चे मुल्यांकन त्वरित संदर्प स्रोतनु मुल्यांकन त्वरित संदर्प स्रोतना मुल्यांकन विशे जोये तो संदर्प ग्रंथा मुल्यांकन माटेना सामानने सिद्धान दो हस्त पुस्तिका आने परिचे पुस्तिकना मुल्यांकन माटे उप्यग मालेवाईल छे जेनी अगहुनना व्याख्यान मा अपने चर्चा करी छे त्वरित संदर्प स्रोतना प्रकार परिचे पुस्तिका अने हस्त पुस्तिका पुस्तिका प्रैन्योल सेंड हैंड बुक ठीकर आवेओं हवे अपने फरी मडिशु आज माध्यम द्वारा नमस्कार स्वाध्याय यह पर्यमंत पहाँ स्वाध्याय टीवी स्वाध्याय टीवी स्वाध्याय यह पर्यमंत पहाँ डॉक्टर बाबा साहिब आमबेड कर ओपन युनिवर्सिटी नमस्कार विद्ध्यार्थी मित्रों डॉक्टर बाबा साहिब आमबेड कर ओपन युनिवर्सिटी ना चैतन्य स्टूडियो मा आपनू हर्दिक स्वागत छे। मित्रों आजे आपने विज्यली इंपेर्मेंट एटले के द्रस्टिक शती विसे वाध करवानी छे। अने एमा पन आजे आपने आखनी रचना विसे जानवानू छे। आजनों आपड़ा एपिसोड नी अंदर आख कई रिते कार्या करे छे। आखनी अंदर कया कया एना भागो आवेला छे। ए भागो नी आजे आपड़े जानकारी मिडवानी छे। मित्रों आम तो आख एरले स्वाभावी कापन नेवु लागतु होई छे। भारती देखाती आख बहुँ सरण होई छे। पण एनी अंदर नी जे रचना छे। एकदम शुक्ष्म अने गहन होई छे। मेडिकलनी रिते जुवा छे ये तो आनी घणी टर्मोलोजी छे। पण हुँ आपनी समक्ष आजे जे आख विस्ते चर्चा करवानी छे। एक खुबज सरण भासामा हुँ रजु करवा जही रही छे। आख भगवाननी एक भेट छे। जे मनुष्यना जीवनमा सौथी वधारे महत्व राखे छे। मानव शरीर मां पांच ग्णानेंद्रियों हुई छे। आख, कान, नाक, जीव, अनेत्वचा जेना थी ते बहारनु ग्णान प्राप्त करे छे। कहवाई छे के व्यक्तिने सित्तेर्थी हैसी टका ग्णान आख द्वाराज प्राप्त थातु हुई छे। ज्यारे, कोई पन शिक्षक बाळक ना आखनी द्रस्टी नी चकाशनी करतो हुई, त्यारे तेने आखनु मालखु इटले के आखनी सरच ना, तेनु कारिय, तेना कारणों, ते अटकावाना उपायो, तथा आखना विकारों इटले के रोगो अंगेनु ग्णान हुँ जु जे थी ते आखनी द्रस्टी माँ शूं खामी छे, ते जाणी औने तेने मेडिकल ट्रिक्मेंट माटे मुखली शक्षे आखनी कार्यक्षम्ता मा अवरोध उत्पन थाए, अथवा तो आनो शरीर मा अभाव होई, तो मानव द्रस्टी जेवी प्राकृतिक भीर्ट थी, ते वन्चीत रही जाईचे आस्थिती मा व्यक्तिनी दुनिया मात्र पोतानी आस्पा सुधीच संकोचाई जाईचे, एलेके सिमीत बनी जाईचे परंतु, आजना वैजना वैजनानिक युगमा तिव्र गति थी प्रगति करता वैजनानिकोए, एवा साधनोनी सोध करीजे, जेना माध्यम्थी, मानव पोताना जनानेंद्रियोनी गतिशीलता, अने कार्यक्षमता इटलेके सांबलवू, सुंगू, स्वाद, अनेश पर्ष करवानी शक्तीने वधारीने जीवनने व्यवस्थित करीशके छे आखनी सरचना, आख एक केमेरानी जेम होई छे, जे बाहारना द्रश्यने आपना मस्तिक्ष सुधी पहुंचाडे छे आ भाग आपना माथाना पाछलना भाग मां होई छे, जेने आसीपटल लोब ओफ ब्रेइन कहवाई छे आख मां पन मशीननी जेम किटलाक उपकरणों लागेला होई छे आ एक गुँच्वण भरी अने सुक्ष्मरचना होई छे, आख एक पोला गोडाना जीवी होई छे आमां त्रोण प्रकारना आवरण इटले के लहेर होई छे जेमां प्रथम बहारनों आवरण जेने आपने इंगलिश मां कैसू द आउटर लहेर जेनी अंदर स्वेत पटल इटले के स्कलेरा अने पार्थशक पटल इटले के कौर्नेया इपच्छी नू आवरण छे मध्यनू आवरण जेने आपने मिडल लहेर जेमां यूविया मां कोरोईड सिलियरी बोड़ी आईरिस एटले के कनिनीका अंदर नू आवरण ध इनर लेयर जेनी अंदर नेत्रपटाल एटले के रेटीना होई जे द्रश्टी प्रक्रिया तंत्रने समझवा माटे आखनी रचना आखनी रचनामा आवता सुक्ष्म भागोनी कार्यवाही द्रश्टी साथे जुडायल चेता तंतु आबधाने समझवा खुबज जरूरी छे मित्रो लम्णाना हडका तथा नाकना हडका नी वच्चे पोलाणमा आख गोठवायली होई छे आखना डोडानो व्यास 2.5 सेंटिमीटर अथवा तो 1 इंच जेटलो होई छे आखना डोडानो आकार देखाव मां एक लाल डुम्डीना नाना दड़ा जेओ होई छे आखना डोडा साथे 4.8 और 2.3 सा एम कुल 6.9 जुडायला होई छे आखना डोडा स्नायू साथे जुडायला होवाना कारणे डोडाने आम तेम आपणे फेरवी शक्किये छे हाडकानी आसपासनी दिवाल फर्ते चर्बीना थहर आवेला होवा थी आख हलन चलन करे छता पण घर्षन थाए छे छता आखने नुक्षान थतु नथी मित्रो आपड़े जोई राया छे प्रथम बाहार नुँ आवराण ध आउटर लेर जेनी अंदर स्वेत पटल एटले के स्कलेरा अने पार्दसक पटल एटले के कौर्निया एमा जोईसू स्वेत पटल आ आखनी सौथी बाहर होई छे आ सक्खत अने मजबूत होई छे औने आखोंने आकार आपे छे आ सामान्यतं पांच छस्ट मांद भाग ने ढाके छे औने बाकी नोँ एक छस्ट मांद भाग कौर्णी आईटले के पारदर्सक होई छे ज्या स्क्लेरा अने कौर्नियानु मिलन धाय छे जेने आपणे लिम्बस कहिये छे स्क्लेरानो किटलोक भाग आपणे जोई शकिये छे बाकीनो हडकाओना कोटर मा छुपायेलो होई छे आ पटल पर एक पातड़ी च्यामडी जेवु होई छे जे आगलना भागे थाईने ए बन्ने पलक नी अंदरनी सपाटीनु रूप लई ले छे जेने आपने कंजक्तिवा कहिये छे त्यार बाच्छे पारदर्शक पटल एले के कौर्नी या काचनी जेम स्वच अने पारदर्शक होई छे परंतु जोवामा काडो गोडाकार देखाई छे केमके आहनी नीच्चे काडा रंगना टीश्यू आवेला होई छे आ आगर थी केटलाई रंग वादली, काडा, भूरा, लीला वगेरे जुवा मली शके छे नीच्चे ना टीश्यू नो जेओ रंग हसे तेओ दिखा छे पार दर्शक पटल स्कलेरा थी, लेके कौर्निया थी स्कलेरा थी आगर नी तरब थोडोक उभ्रेलो होई छे जेवी दिते घडियाल उपर काच होई छे कौर्नियानू मुख्यकारिय ये छे के ते प्रकास्टना कीरणोंने आखनी अंदर पहुँचाडी अने रेटीना उपर कीरणोंने केंद्रित करवानू होई छे पार दर्शक पटल एटले के कौर्निया जेम बलेलो होई छे आनो पावर प्लस 42 डायप्टर होई छे आखनी कूल आवस्यक्ता प्लस साहिट डायप्टर होई छे जेमा थी प्लस 42 मात्र पार दर्शक पटल ज आपने आपे छे त्यार बाद जो ही रहा छो मित्रों आप आक्रुती मां मध्यनू आवर एटले के द मिडल लहेर जेनी अंदर यूविया एटले के कोरोईड, सिलियरी बोडी, आईरीस, एले के कनीनीका मित्रों आक्रुती मां तमें जुई रहा छे जे आपने बद्धाज एरा थी बतावी छे एनू जे बिजू आवराण स्कलेरा पारदर्शक पटलनी अंदर यूविया छे पाच्छर थी आगळ आना त्रण भाग छे जेमा पैल्लू छे कोरोईड, बिजू छे सिलियरी बोडी, त्रीजू छे आईरीश हवे आपणे जोईशू कोरोईड, कोरोईड ना आवराण मा रक्त वाहिनी अने काडा पिग्मेंट होई छे आनू कारिय आखोने लोही आपवानू छे पिग्मेंट नू कारिय अना वच्यक प्रकाशना कीरणोंने फेलावाथी रोकवानू छे आगणना 5 मिलिमीटर ने छोडीने कोरोईड पूरा स्वेत पटल एटले केस कलेरा ने अंदर थी ढांके छे आगणनो 5 मिलिमीटर सिलियरी बोडी थी ढंकाएलो होई छे सिलियरी बोडी विशे आपड़े जानी शुँ आ त्रिकोणिय छे अने आ सिलियरी बोडी मास पेशियो अने ग्रंथियो थी बनेलो छे आ मास पेशियो लेंस थी जुडाएली होई छे तथा लेंस ने पावर ने बदलवामा सहायक होई छे जेमके दूर अने नजीक नू अंतर होवा पर पावर बदलाई जाई छे ग्रंथि थी एक एक्वस यूमर बने छे जे आखना प्रेशर ने रोकी राखे छे अने बीजु आ लेंस था पारदर्शक पटल ने पोशन आपे छे त्यार बाद छे आईरीश पारदर्शक पटल एकदम पाचळ होई छे एक नहनू छिद्र जे बिलकुल वच्चे होई छे जेने आपने प्यूपिल कईये छे आ छिद्र सिवाई ते चारे बाजु पड़दा थी 300 साही डिग्री सुदी घेरा आयलो होई छे पारदर्शक पटा लेटले के कोर्निया पारदर्शी होवाना कारणे आपने आयरिश ने जोई शक्ये छे अने आना रंग थी आखोनो रंग पण कही शक्ये छे आयरिश नो आकार आवश्यक्ता अनुसार वधतो हने घटतो रहे छे आ काम प्यूपिलनी बे मास पेशियो करे छे एमाथी एक संकोचाईने प्यूपिलने नानी करे छे तो बीजी मास पेशी छे एने फेला वानू काम करे छे कया समय आपने केटला प्रकाश्मा काम करी रहा छे ए हिसाब थी प्यूपिलनी आ मास पेशियो प्यूपिलना आकार वधारवानू अने घटाडवानू नक्की करे छे जेमके वधू प्रकाश्मा प्यूपिलने नानी करी नाके छे अने ओच्छा प्रकाश मा एने फैलावी देई छे त्यार बाद लेंस आखनी कीकी एटले के प्यूपील नी पाछल एक गोल पारदर्शी लेंस होई छे आनुकाम पारदर्शक पटल एले के कोर्निया औने आईरिस्थी आवेला प्रकाश्चना कीरणोंने पड़दा उपर केंद्रीत करवानू होई छे आनो पावर प्लस अधार डायप्टर छे जे पारदर्शक पटल ना प्लस 42 डायप्टर थी जुडाई ने प्लस साहीट डायप्टर बनी जाई छे आ लेंसनो आकार आवश्यक्ता अनुसार ढड़ी जाई छे अने आ काम तेने सिलियरी तंतु पेशियो करावे छे जयारे नजीकनी वस्तुओ जोवी होई तो आ लेंस जाडो बनी जाई छे अने दूरनी वस्तुओ जोवी होई तो लेंस पातलो थाई जाई छे लेंस नुँ आ लचीना पनु दूर अने नजीक अथ्वा बन्ने दूरीने जुवामा अपने सहाईता करे जे लेंस नुँ आ लचीना पनु वदती उम्मर साथे ओछु थाई जाई जे जेना कारणे आपनी नजीक नी द्रस्टी उपर असर पडे जे चालीस वर्ष्णी उम्मर पछी आ प्रगट थवा लागे छे एटले के मुटा भागे वांचवा माटे आपनने चश्मानी जरूर पडे छे अंदरनु आवराण एटले के धा इनर लेहर मित्रो तमे आकरूती जोई राया छो ते प्रमाणे त्रिजु अंदरनु आवराण रेटी नाथी बनेलू होई छे आ त्रिजु आवराण एटले के अंदरनु आवराण नेत्रपटाल एटले के रेटी नाणू छे जेने आपने गुजराती मा याने एक साधी सरल भासा मा आँखनो पड़दो कईये छे आखनो आपड़दो सवथी अंदरनो अने समवेदान सील भाग छे आना एक वर्ग इंच थी पन नाना क्षेत्रमा तेर पॉइंट साथ करोड समवेदी कोशी काओ जुवा मले छे आमाथी तेर करोड सली कोश जेने आपने कईये चे रोड सेल होई छे जे काडा अने सफेद नू अंतर करे छे तथा सित्तेर लाख संकू कोश एटले के कौन सेल होई छे जे आपने रंगो नी ओडख करावे छे एक नस दरेक सडीकोश अने संकू कोशो थी निकडे छे अने बद्धी नस पछी आवी ने एककज जग्याए एकठी थाई छे जेने आपने ओप्टिक नव अथ्वातो क्रेनियल नव तरीके ओड़ाखिये छे एक ओप्टिक नव आँख थी निकडी ने पछी मगजना ओसी पटल लोब सिद्वी पहुँचे छे सडीकोशो आ सडीकोशो आ पड़दाना दरेक भाग मां फेलाएली होई छे सडीकोश मां उपस्थित रंग द्राव्या रोडस मां फोटो रासाणिक परिवर्तन थाई छे ए पोतानो रंग छोड़ी दे छे अने रंग हीन थाईने विटामीन ए मां बदलाई जाई छे आना थी बहुज बारिक विद्युत्तरंग उत्पन थाई छे जे पड़दानी तंत्रकी या कोशिक आओ थी द्रश्टी तंत्रीका अने द्रश्टी तंत्रीका थी समवाहित थाईने मस्तिश्क ना द्रश्टी संबंधिक शेत्रमा पहुची जाई छे आ तरंगोनी रफ्तार 300 मिली प्रती कल्लाग होई छे मस्तिश्क मा स्थीत द्रश्टी केंद्र आ तरंगोने तरतज विशलेशन करी सामेनी जे कोई भी घडना होई छे यहने प्रस्तूत करे छे आ बदीज प्रक्रियामा मात्र 0.002 सेकंड लागे छे संकुकोष एटले के कौन सेर एना विशे चर्चा करीशू नेत्र पटलनों आखो भाग जुवानों कारिया नथी करतो रेती नानो मात्र एक नानो भाग जुवानों कारिया करे छे जे मात्र 2-3 मिलिमीटर नो होई छे अने जियां बद्धु प्रकाश केंद्रित्थ ततो होई छे एने फोबिया सेंट्रेलिस कहे छे आज पड़दानों सौथी सम्वेदन शिल भाग होई छे आना थी मुख्य तह आपने रंगोनी ओडख करी शक्ये छे अने बारिक काम पन आना कारणे ज आपने करी शक्ये छे परंतु शंकु कोस रंगोनी ओडख केवी रिते करे छे आ विशाई मां हजू पूरी रिते शंचोधन नथी थाई शक्यू कहवामां आवे छे के शंकु मां त्रण प्रकारना रंग द्रव्य होई छे लाल, लीलो अने वादली आ रंगोनों जोड तोड़नों हिसाब आपना मस्तिष्क ने रंगोनों साचु गणान करावे छे परंतु केटलाक लोको जन्मतिज कलर ब्लाइंड होई छे तेओ एक अथवा वदू रंगोने ओड़क्वामा असमर्थ होई छे कलर ब्लाइंड एटले के रंग अन्दतानों आ रोग आ विकार वंचानों गथ होई छे तथा पुरू शो मां वधारे पड़तो आ जोवा मले छे शंकू कोस नी विशेश वाते छे के ते ओच्छा प्रकाश मां काम नथी कर था तेथी ओच्छा प्रकाश मां रंगोने ओड़क्वा संबव नथी अने वस्तुओ आपने वादड़ी देखाई छे आवा समय मां आपने शड़ी कोसो एटले के रोड़ सेल द्वाराज जोईए छे इप अच्छी छे विट्रस लेंस अने पड़दा नी वच्चे नी जे जग्या छे जे आँ एक द्रव्य पदार्थ जोवा मले छे जे जेली जेव होई छे ते विट्रस छे औने आ पारदर्शी होई छे मित्रों यह तमे जे आपड़े आँखोनी भागो विशे चर्चा करी अत्यारे आपड़ी सामय जोई रिया छे आँखनी पून आकरूती ने आपड़े निहाडी रिया छे जेनी अंदर आँखना दरेके दरेक भागोने बतावामा आवी रिया छे जेम के शरूआतना माडी ने बद्धाज भागोने यह दर्शावामा आवया छे अने आर इतना आँखनी एक पून आकरूती तैयार थाई छे नेत्र गोलक ने उपर निच्चे डाबी जमनी फेरवा माटे कुद्रते आपणने नेत्र पेशी पन आपी छे जे एक दिवसमा आँख लगभग एक लाखवार हले छे छ माँश पेशी ओ आ प्रमाणे छे मित्रो तमे आकरूती आईया जोही रहा छो जेनी अंदर सुपीरियर रेक्टस जे आँखने उपर नी बाजु फेरवानू काम करे छे बीजी छे इनफिरियर रेक्टस जे आँखने निच्चे नी बाजु फेरवानू काम करे छे आखने अंदर एटले के नाकनी बाजु फेरववानु काम करे छे चौथी मास पेसी आप आकुरूती माँ जोई रहा छो reap lateral rectus एटले के आखने बहार बहार एटले के काननी बाजु फेरववानु काम करे छे पांच मी मास पेसी छे सुपीरियर ओबलिक जे आँखने बाहार औने निच्चे नी तरफ फेरववानू काम करे छे छट्थी मास पेसी छे इनफीरियर ओबलिक एटले के आँखने उपर औने बाहार नी तरफ फेरववानू काम करे छे મित्रो આजે આपણે આँખની રચના જુઈ એ કઈ રિતે આંખની રચના માં એનાજી ભાગો છે एक कई रीते पोतानों कारिय करे छे, ते विशे आजे आपने चर्चा करी, हवे पछी आवता एपिशोड नी अंदर आपने आखना विवीद रोगो विशे चर्चा करवानी छे, कि आखना कारणे कया कया रोगो थी आपने आखने शुन नुक्सान थाई छे, अने एना थी ए नुक्षान थतू अटकावा आपने शूं करी शक्किये एना विस्ते चर्चा करी शूं नमस्कार